Hello everyone, welcome to my channel. मैं हूं मनोज शर्मा और आज की क्लास में हम करने जा रहे हैं Class 12th का चैप्टर Dissolutionoffirm आगे कंटिन्यू। आज जो एक टॉपिक लेके आए हैं बहुत अच्छा टॉपिक है, Treatment of Partner's Loan, जिसमें मोस्टली जो है डाउट है कि कौन से केसेज में रियलाइजेशन अकाउंट में आएगा, कौन से केसेज में रियलाइजेशन में नहीं आएगा। देखो, जब हमने इसका फॉर्मेट करा था तो आपको क्लियर बताया था कि पार्टनर के रिलेटिव का लोन आएगा, यानी कि पार्टनर की वाइफ का हुआ, पार्टनर के ब्रदर का, पार्टनर के सिस्टर का। पार्टनर का personal loan direct bank account के थ्रू पे ऑफ होगा। लेकिन कुछ केसेज ऐसे बनते हैं जिनके अंदर हम उसके अमाउंट को जो है रियलाइजेशन में भी लेंगे। बड़े ध्यान से देखते चलना कौन से केस में रियलाइजेशन में आएगा और कौन से केस में नहीं आएगा। अब पहले केस करते हैं फर्स्ट। अच्छा, ये लोन आपको लाइबिलिटी साइड दे रखा होगा। लाइबिलिटी का मतलब है कि firm has taken loan from the partner, तो पे ऑफ भी करना है, तो कैसे पे ऑफ करते हैं वो देखते हैं। पहला केस देखो, ये लाइबिलिटी साइड में दे रखा है, जब डिजोल्यूशन होगा तो पेमेंट तो करेंगे, रियलाइजेशन में तो हमने इसको लिया नहीं। इसके बारे में यदि कोई इंफॉर्मेशन ना दे रखी हो लोन के बारे में, देखो लिखा हुआ है no information given about payment of loan, तो हमें खुद पेमेंट करनी होगी बैंक अकाउंट के थ्रू, या कभी-कभी लिख देगा as loan was duly paid by the firm. तो Journal Entry भी सिखाता हूं और इसका लोन की देखो कैसे बनता है। आप छोटा सा लोन अकाउंट बना लिया करो टी शेप में, आपको और क्लियर हो जाएगा। देखो ये ए का लोन है, जब हम इसका लोन बनाएंगे तो ये लाइबिलिटी साइड है, तो बैलेंस बीडी किधर लिखेंगे, ये रहा, कितना दे रखा है 30,000। कोई भी लेजर जब आप बनाओगे तो उसके बैलेंस बीडी डेबिट में भी आ सकते हैं और क्रेडिट में भी। डेबिट में कौन से आएंगे, जिन जो असेट्स होंगी, जैसे बैंक अकाउंट बनाएंगे तो डेबिट साइड आएगा, मशीन अकाउंट बनाओगे तो डेबिट साइड आएगा। लाइबिलिटी के जितने भी ब्रॉड डाउन बैलेंस है वो किधर आएंगे, क्रेडिट साइड। अब जब इसकी पेमेंट करते हैं तो हम क्या करते हैं, देखो लोन के अंदर A's loan account debit to bank, ये Journal Entry बनी, यहां पर आपने लिखा टू बैंक, ये देखो आपको लेजर से सिखा देता हूं Journal Entry भी। अब इसकी Journal Entry पास कर लो, रियलाइजेशन तो कहीं दिख ही नहीं रहा। देखो इसके अंदर सिंपल है, रियलाइजेशन कब होगा, जब ये कोई असेट्स को टुक ओवर करता है, चाहे वो रिकॉर्डेड है चाहे अनरिकॉर्डेड है, या जो है इसके अमाउंट पर हमने कम पेमेंट कर रखी है सेटलमेंट में या ज्यादा पेमेंट कर रखी है तब आएगा। वो अभी कैसे जाने वाले हैं। अब इसकी Journal Entry पास कर लो। बैंक किधर दिख रहा है, देखो ज-, लेजर से मैंने आपको जर्नल सिखा रखी है, जो चीज डेबिट में है जर्नल में जाके क्या बनेगी, क्रेडिट। तो लिखो बैंक तो क्रेडिट हुआ और ए लोन लिख दो इसकी Journal Entry भाई, A's loan account debit, journal भी सिखा दी आपको लेजर से कैसे है ये देख लो, और टू बैंक। पहले केस में जब उस लोन के बारे में कोई इंफॉर्मेशन ना हो तो कभी भी रियलाइजेशन में नहीं आएगा, बैंक अकाउंट के थ्रू पे होगा। क्लियर हो गया, यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं। अब इसका केस 2 देखते हैं, उससे आपको और क्लियर होगा। 2 को देखो, केस 2 के अंदर क्या है, लोन आपको 30,000 है। एडजस्टमेंट के अंदर देखो क्या लिखा रहा है, A's loan was paid rupee twenty eight thousand, हमने उसके लोन की पेमेंट कर दी, कितनी करी है, लेस अमाउंट पे करा है, और आगे लिखा है इन फुल सेटलमेंट। फुल का मतलब आज के बाद कुछ पे नहीं करना। अब ये देखो इसका लोन अकाउंट मैं आपको बना के दिखाता हूं कैसे बनेगा, और वहीं से हम Journal Entry पास करेंगे। इस केस में अब आपको जो है रियलाइजेशन में आएगा, ये लिखा ए लोन, या लिखो ब्रॉड डाउन बैलेंस। मैंने आपको बताया जितने भी ओपनिंग लायबिलिटी है उनके बैलेंस किधर लिखते हैं, क्रेडिट। अब जब हम इसकी पेमेंट करेंगे तो किधर करेंगे, लोन डिस्चार्ज करेंगे तो डेबिट साइड लिखो टू बैंक। कैश भी लिख सकते हैं, वो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग है। कैश अकाउंट बोलता है तो कैश लिखोगे, और यदि मान के चलो कुछ नहीं लिखा तो बैंक अकाउंट हो गया, दोनों में से कोई भी। अब लिखो इसको रियलाइजेशन, ये 2000 का प्रॉफिट हो गया। कैसे हो गया, अकाउंट को क्लोज करो। जब आप अकाउंट को क्लोज करते हो तो दोनों साइडें देखो 30,000 है, ये रहा भाई लोन अकाउंट तो क्लोज करना ही है हमने, डिफरेंस किधर आ गया, ये रहा। तो अब इस केस में आएगा रियलाइजेशन, ये देखो ये रहा क्रेडिट साइड। अब इसकी जर्नल पास कर दो भाई। देखो ए लोन, ये दोनों डेबिट दिख रहे हैं, जर्नल में जाके क्या बनेंगे, क्रेडिट। लिखो यहां पर A's loan account debit. A का लोन कितने का दिख रहा है आपको, 30,000, लिखो 30,000 और टू करो बैंक। हमने इनको डेबिट क्यों करा और क्रेडिट क्यों करा वो भी कॉन्सेप्ट अभी क्लियर करता हूं आपकी। और टू करो रियलाइजेशन, ये दोनों अकाउंट डेबिट दिख रहे थे और जर्नल में जाएंगे तो दोनों अकाउंट क्या होंगे, क्रेडिट। और जिस अकाउंट से आप लेके आ रहे हो उस अकाउंट को लिखते हैं जरूर Journal Entry में, ध्यान रख लो। टू करो या रियलाइजेशन, हमने ये लिख दिया A's loan realisation account, clear है, कितना अमाउंट 2000। अब ये भी कॉन्सेप्ट क्लियर करो क्यों लिखा भाई। लोन क्या हमारी लाइबिलिटी, और लाइबिलिटी जर्नल के रूल थोड़े याद करो। लाइबिलिटी जब भी डिक्रीज होगी यानी कि पे करते हैं तो डिक्रीज हो गई तो क्या होगी, डेबिट, इंक्रीज होगी तो क्रेडिट करते हैं। बैंक हमारी असेट्स है, बैंक के भी रूल याद करो Journal Entry में, असेट्स इंक्रीज है तो डेबिट करते हैं और डिक्रीज है तो क्रेडिट। यहां पर हम पेमेंट कर रहे हैं तो असेट्स डिक्रीज है, क्रेडिट हो गई। फिर थोड़ा नॉमिनल अकाउंट पे चलो, कोई इनकम हो जाए तो क्या करते हैं, क्रेडिट, एक्सपेंस हो जाए तो डेबिट। हमें इनकम हो गई एक तरीके से, देना तो 30,000 था बट they कितना रहे हैं 28,000, सेटलमेंट हो गई हमारी तो 2,000 की इनकम हुई, जितनी भी इनकम है क्रेडिट करते हैं। क्लियर हो गया। अब इसी का करते हैं केस थर्ड, जिसके अंदर ज्यादा पेमेंट करे तब क्या करेंगे। लोन तो आपको 30 दे रखा है, एडजस्टमेंट में क्या लिखा गया अब, कह रहा है A's loan was settled by paying 32,000, ज्यादा पेमेंट करनी पड़ गई भाई, हमारा डिले हुआ होगा, हमें उससे देखना नहीं है, जितनी पेमेंट करी उसकी एंट्री दिखानी है। पहले तो ए के लोन में चलते हैं। ये देखो छोटा सा ए का लोन अकाउंट बनाओ आप, ये एज लोन हो गया। यहां से Journal Entry पास करनी आसान है इसलिए बनवा रहे हैं। यहां लिखो बाई बैलेंस बीडी, कितना दे रखा है 30,000, ये लो, क्लियर है। अब इसकी पेमेंट जब करेंगे तो किधर आएगा, देखो यहां पर पेमेंट करोगे, लिखो यहां पर क्या पेमेंट करी आपने, टू बैंक लिखा। हम इसकी दो एंट्री भी पास कर सकते हैं और एक भी। अब इस अकाउंट को क्लोज करो, देखो क्लोज करते हो तो टू थाउज़ेंड इधर आ गया और यहाँ लिख दो रियलाइजेशन, जिधर भी आएगा रियलाइजेशन आएगा, याद रख लेना, प्रॉफिट हो या लॉस हो, थर्टी टू थाउज़ेंड। अब इसकी Journal Entry पास कर लो आप। जर्नल कैसे पास होगी देखो, दो एंट्री भी कर सकते हैं और एक सिंगल भी कर सकते हैं, वो बताता हूं कैसे होगा। देखो A's loan account debit to bank करो पहली एंट्री, तो यहीं से ये डेबिट में दिख रहा है ना, तो जर्नल में जाके क्या बनेगा, क्रेडिट। तो यहां पर एक एंट्री तो आप ये लिखो A's loan account debit to bank, कितना अमाउंट है थर्टी टू थाउजेंड, लिख दो थर्टी टू और टू बैंक। एक एंट्री तो ये बनी, याद रखना। अब दूसरी एंट्री पास करो जिस केस में वो रियलाइजेशन में आ रहा है, क्या बनेगी entry, realisation account debit to A's loan, लिखो realisation to A's loan, A's loan thirty two thousand, नहीं खाली two thousand, sorry two thousand, clear है। अब इन दोनों की जगह पर देखो सिंगल एंट्री कैसे पास करते हैं। यहां पर देखो एज लोन से एज लोन आपको एक तरफ डेबिट दिख रहा है, एक तरफ क्या दिख रहा है क्रेडिट, तो कैंसिल करो, सीधा लिखो A's loan account debit, realisation account debit to bank account, इन दोनों एंट्रियों को मर्ज कर दो, लिख दो। और जनरली यही एंट्री पास करते हैं, ध्यान रख लेना। थर्टी, थर्टी थाउजेंड लिखो, रियलाइजेशन डेबिट करो, क्योंकि लॉस हुआ आपको तो रियलाइजेशन की डेबिट साइड आएगा टू थाउजेंड रुपी, और टू कर दो यहाँ बैंक। क्लियर है। ये एंट्री दोनों में से कोई भी एक एंट्री आपने पास करके दिखानी है, ध्यान रख लो। ये रहा, क्लियर हो गया भाई। ये बनती है इस लेजर अकाउंट से Journal Entry पास कर लो। अब इसमें क्योंकि कॉमन दिख रहे हैं, देखो एज लोन और इधर भी एज लोन, तो दोनों को मर्ज कर दो। टू थाउजेंड क्रेडिट है, थर्टी टू डेबिट है, ओवरऑल थर्टी रह गया डेबिट में, ये रहा। रियलाइजेशन कितना है टू थाउजेंड और टू बैंक कर दो थर्टी टू, तो ये वाली एंट्री चलती है इन दो की जगह। क्लियर है। एक और करते हैं जिसके अंदर वो असेट्स को टुक ओवर करता है। फोर्थ केस, काफी अच्छे केस में से है ये फोर्थ केस। लिखा हुआ है A's loan was settled by giving recorded हो या unrecorded assets of rupee twenty nine thousand, चाहे वो बुक में रिकॉर्ड है आपके पास असेट्स या अनरिकॉर्डेड है, यदि लोन होल्डर ने उस असेट्स को टुक ओवर कराए तो एक तो रियलाइजेशन अकाउंट में जरूर आएगा जितने का लिया है। अब कैसे बनता है देखो, ये लोन अकाउंट बनाओ, वहां से क्लियर होगा। देखो ये तो आपका एज लोन हो गया, यहीं से Journal Entry आपको आराम से समझ आ जाएगी। ये सबसे पहले तो यहाँ ब्रॉड डाउन बैलेंस लिख दो जितना दे रखा है थर्टी थाउजेंड। क्लियर है। मैं आपको रियलाइजेशन अकाउंट भी बना के दिखाता हूँ यहाँ, जिससे आपको और क्लियर होगा। ये देखो ये रियलाइजेशन अकाउंट बना लो भाई, आप ऐसे ही तो लिखते हो रियलाइजेशन अकाउंट में भी क्रेडिट साइड ही तो लिखेंगे, कोई असेट्स टुक ओवर होगी तो। यदि सेल करते हैं तो यहाँ लिखते हो, मार्केट में बेचते हैं तो बाई बैंक करते हैं, पार्टनर टुक ओवर कर ले तो पार्टनर का नाम लिखते हैं। अब ये लोन होल्डर टुक ओवर कर रहे हैं तो उसका नाम लिखेंगे। यहाँ पर लिखो बाई एज लोन, जितने की लेके गया पहले वो लिख दो ट्वेंटी नाइन थाउजेंड। क्लियर है। अच्छा अब उसके बाद ये इसके लोन अकाउंट में भी जाएगा। यहाँ पर आप क्या लिखोगे, ये रहा टू, यहाँ लिखोगे रियलाइजेशन। अब मैं छोटा लिख देता हूँ ये रियलाइजेशन, क्लियर है, ट्वेंटी नाइन थाउजेंड। अच्छा प्रॉफिट, अब इस अकाउंट को क्लोज करें तो अभी आपको क्या बताया था, क्लोज करोगे तो जो डिफरेंस आएगा रियलाइजेशन में ट्रांसफर करना होगा। क्लोज करो ये लो, ये आप ट्रांसफर जब करोगे तो ये थर्टी थाउजेंड हो गया, ये तो ये थर्टी, इधर वन थाउजेंड आ रहा है, नोट करो ये रहा। और ये जो वन थाउजेंड है किसमें लिखोगे, टू रियलाइजेशन ही तो लिखोगे ये आप यहाँ पर, ये रहा, क्लियर है, लिख दो यहाँ रियलाइजेशन वन थाउजेंड। अब ये रियलाइजेशन आपका यहाँ पर भी जाएगा और क्या आ जाएगा, एज लोन ही तो आएगा ऐसे, जब आपने लोन में लिखा है तो रियलाइजेशन में भी जरूर जाएगा वो, क्योंकि प्रॉफिट हुआ इस लोन पर। कैसे हुआ, देने थर्टी नाइन थर्टी थे और वो लेके कितने में चला गया, हमारी एसेट्स कम वाली ले गया, तो हमें तो प्रॉफिट हुआ उसके लोन पे, क्योंकि लाइबिलिटी तो ज़्यादा की थी, असेट्स वो लेके जो जा रहा है पूरे थर्टी की नहीं लेके जा रहा, तो टोटल लोन में कितना दिखाएंगे, या तो ऐसे करके दिखा दो या थर्टी थाउजेंड पूरा दिखा दो, दोनों ठीक है। अब जर्नल पास कर लो यहाँ से, ये दोनों आपको क्या दिख रहे हैं, डेबिट दिख रहे हैं, और दोनों का ही नाम क्या आ रहा है, रियलाइजेशन। अभी जर्नल से भी कवर हो जाएगा आपको। देखो एज लोन टू रियलाइजेशन करो, पहली एंट्री लिख दो एज लोन, ये रहा, कितना अमाउंट आ रहा है, दोनों को एक साथ लिखो या अलग अलग कर दो आप, बात तो एक ही पड़ेगी। ये लिख दिया, अभी मैं आपको दोनों दिखा देता हूँ करके। ट्वेंटी नाइन थाउजेंड जितने का स्टॉक लेके गया। अच्छा फिर प्रॉफिट हुआ था, क्योंकि क्लोज करोगे तो आपको प्रॉफिट या लॉस होगा, इधर आ जाएगा तो लॉस हो गया, इधर आ गया तो प्रॉफिट हो गया। इसकी एंट्री फिर दोबारा एज लोन अकाउंट डेबिट और टू कर दो यहाँ पर रियलाइजेशन, क्लियर है। और इन दोनों को आप क्लब कर दो, क्लब करोगे तो आपकी एंट्री ओवरऑल क्या बनेगी, थर्टी थाउजेंड से ही बनेगी, चेक कर लो ये रहा। भाई इन दोनों एंट्रियों को हम यदि क्लब करते हैं, इसकी जगह पर क्या एंट्री पास कर सकते हैं, देख लो यहीं से, A loan twenty nine, A loan debit one thousand, total कितना दिख गया थर्टी थाउजेंड। रियलाइजेशन क्रेडिट हो रहा है, रियलाइजेशन क्रेडिट, तो क्या एंट्री बन जाएगी, लिख दो age loan account debit thirty thousand और टू रियलाइजेशन। तो दोनों एंट्रियों में से कोई भी आप पास कर सकते हो, दोनों ठीक है, ध्यान रख लो। रियलाइजेशन अकाउंट थर्टी, क्लियर हो गया। ये था, ये ये Journal Entry थी। अब एक और क्वेश्चन करते हैं जिसके अंदर असेट्स ज़्यादा की लेके जा रहे हैं, वो देखते हैं। देखो थर्टी का लोन है, लेकिन सेटलमेंट कैसे हुई है, बाय गिविंग रिकॉर्डेड हो चाहे अनरिकॉर्डेड, बार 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 रिपीट कर रहा हूं, हम अपने लोन होल्डर को यदि कोई भी असेट्स दे रहे हैं, चाहे वो रिकॉर्ड में है चाहे अनरिकॉर्डेड है, कितने अमाउंट की दे रहे हैं, थर्टी वन थाउजेंड, दोनों में सेम ट्रीटमेंट है, चाहे रिकॉर्डेड असेट्स हो चाहे अनरिकॉर्डेड। कैसे करते हैं जरा देखो भाई, आप जो है ए का लोन बना लो, ये लो आराम से समझ आएगा आपको। यहाँ ए का लोन हमेशा रफ वर्क में बना लो, आपको आराम से Journal Entry पास करनी आ जाएगी। थर्टी थाउजेंड है, ये रहा। अच्छा हाथ के हाथ यहाँ रियलाइजेशन अकाउंट बनाओ जिससे और क्लियर होगा आपको। ये रहा, हम रियलाइजेशन में कैसे लिखते हैं वो भी आपको समझा देता हूँ। देखो भाई, आपकी कोई भी असेट्स को जनरली आपको दो ही फॉर्म में दिखता था कि असेट्स मार्केट में सेल आउट कर दी या पार्टनर ने टुक ओवर कर ली। असेट्स हमने यहाँ लिखी होगी डेबिट साइड में, जब वो बिकती है तो किधर लिखते हैं, बाई बैंक लिखते हैं। पार्टनर टुक ओवर करता है तब यहाँ लिखते हैं पार्टनर्स नेम। अब लोन होल्डर लेके जा रहा है आपका, कितने में लेके जा रहा है, थर्टी वन, तो यहाँ रियलाइजेशन में क्या लिखेंगे, जो लेके जा रहा है लोन होल्डर का नाम लिखो थर्टी वन, ये लो यहाँ, यहाँ लिखो बाई एज लोन, क्लियर है, कितने की लेके जा रहा है, थर्टी वन, लिख दो थर्टी वन।
जितने की लेके जा रहे हैं। अब ये इसके अकाउंट में आएगा, क्योंकि ए के लोन को आपने क्या दिया, बैंक नहीं दिया, असेट्स ले गया। जितने की लेके गया लिखो, क्या लेके गया। अच्छा, ये रियलाइजेशन से ही पोस्टिंग है, असेट्स का नाम नहीं लिखते, याद रख लो, जब वो सेल होगी तब भी नहीं लिखते, पार्टनर टुक ओवर करता है तब भी नहीं लिखते, ये लोन होल्डर लिखेगा तो रियलाइजेशन आ गया तब भी नहीं लिखेंगे, यहाँ लिख दो रियलाइजेशन अकाउंट, जितने में लेके गया, कितने की लेके गया, 31। अब इस अकाउंट को जब क्लोज करोगे तो डिफरेंस आएगा, वो भी तो रियलाइजेशन में ही पुट करते हैं, याद करो, जब भी अकाउंट को क्लोज बताया मैंने आपको। 31,000 लिखो, 31, क्लियर है। और यहाँ पर अब आपका क्या आ जाएगा, ये रहा 1000 रुपी जो आ रहा है वो रियलाइजेशन ही तो लिखोगे, ये रहा, वो डेबिट में भी आएंगे। अब ये रहा, ये रियलाइजेशन, क्लियर है। ये थोड़ा पूरा आप लिख लेना, मैंने छोटा लिख दिया। अच्छा, ये जब इधर किसी लेजर में अकाउंट का नाम ये है, क्रेडिट है, तो उस लेजर में किधर जाएगा, डेबिट, लिख दो टू एज लोन, ये रहा 1000 रुपी। ऐसे करते हैं रियलाइजेशन में इसकी पोस्टिंग। अभी इसकी आप ज्वाइंट एंट्री देखो कैसे होगी, वो भी बताता हूँ। अब इसकी Journal Entry पास कर लो भाई। सबसे पहली एंट्री तो आप ये देखो एज लोन से करो, एज लोन टू रियलाइजेशन दिख रही है, लिखो एज लोन अकाउंट डेबिट और रियलाइजेशन, क्लियर है, कितना अमाउंट है जितने में लेके गया। इसकी भी ज्वाइंट एंट्री कर सकते हैं हम, वो दिखाता हूँ आपको कैसे होगी। ये डेबिट 31। अच्छा, एक एंट्री इधर है, रियलाइजेशन क्रेडिट है तो जर्नल में जाके क्या बनेगा, डेबिट, और अपोजिट अकाउंट आ जाएगा। तो लिखो realisation account debit to age loan, clear है, ये रहा to age loan 1000 rupee, लिख दो 1000। अब इनको ज्वाइंट करो एंट्री को। जनरली जो ज्वाइंट एंट्री है, दो एंट्री कम पास करते हैं, और जो एंट्री मैं आपको करके दिखा रहा हूं जनरली वो बनती है एंट्री। दोनों को देखो, ए लोन डेबिट में दिख रहा है, ये ए लोन क्रेडिट में, मर्ज कर दो तो ए लोन में कितना रह गया, 30,000, लिख दो ए लोन 30,000, क्लियर है, ये डेबिट हो गया 30। अच्छा, अब दूसरा देखो रियलाइजेशन क्रेडिट में दिख रहा है 31, डेबिट में कितना दिख रहा है 1000, तो 30 रह गया क्रेडिट में, लिख दो टू रियलाइजेशन। तो ऐसे करते हैं हम, दोनों तरीके से कर सकते हैं, जोन सा भी आपको ठीक लगे, और दोनों ठीक होते हैं, ध्यान रख लो। 30,000 हम इन दो की जगह जो हमने रियलाइजेशन में लिखी है, हम उसकी जगह पर डायरेक्ट 30 भी लिख सकते हैं, ऐसे भी कर सकते हैं। क्लियर हो गया। इससे पहले वाला जो क्वेश्चन था उसमें भी ऐसे ही था, जिसमें 29,000 था, उसमें भी हमने दो बार दिखाया था यहाँ पर 29,000 और 1,000, उसकी जगह डायरेक्ट एज लोन लिख लो 30,000, वो भी कर सकते हो या ऐसे करके दिखा दो, दोनों ठीक है। क्लियर हो गया। अब एक और करते हैं सिक्स्थ केस। तो देखो बहुत अच्छा है, लिखा है A took over stock of rupee 20,000, 20 का तो स्टॉक लेके जा रहा है अगेंस्ट his loan, अपने लोन के अगेंस्ट में, एंड बैलेंस इन कैश, और जो बचा हुआ है वो कैश 10,000 ले गया। 10 कैसे बना, टोटल लोन कितने का दिख रहा है 30,000 का, स्टॉक लेके जा रहा है कितना 20,000, तो जितने का लेके जा रहा है वो तो रियलाइजेशन अकाउंट के अंदर आएगा। पहले ए का लोन बना के दिखाता हूं आपको, देखो ये रहा, ये ऐसे आप लोन अकाउंट बना लो, कभी गलती नहीं होगी। ये आपका ए का लोन, यहाँ लिखो बैलेंस बीडी कितना देना है हमने? थर्टी थाउजेंड उसको। क्लियर है? अब थर्टी के बदले क्या लेके जा रहा है? स्टॉक लेके जा रहा है। असेट्स जब भी लेके जाएगा असेट्स का नेम नहीं आएगा। देखो रियलाइजेशन में वैसे भी आप याद रखो, यदि पार्टनर असेट्स टुक ओवर करता है या मार्केट में उसको सेल आउट करते हैं तो असेट्स का नाम नहीं लिखते। यदि मार्केट में सेल आउट करा तो बैंक लिखते हैं, पार्टनर टेक ओवर करता है पार्टनर कैपिटल अकाउंट, और यदि कोई लोन होल्डर टेक ओवर करता है तो लोन होल्डर का नाम लिखते हैं। तो यहाँ क्या लिखेंगे? रियलाइजेशन। ये अभी आपको रियलाइजेशन अकाउंट से भी बता देता हूँ आपको, ये रियलाइजेशन अकाउंट कितने का लेके जा रहा है? ट्वेंटी। इसका एक छोटा सा रियलाइजेशन अकाउंट और बनाओ आप, उससे और आपको क्लियर होगा। देखो ये रियलाइजेशन अकाउंट हुआ भाई, आपका स्टॉक यहाँ लिखा था डेबिट साइड, याद करो, टेक ओवर करेगा तो क्रेडिट में ही है, सेल होगा तो क्रेडिट में, कोई पार्टनर टुक ओवर करता है तब भी क्रेडिट। यहां पर लिखो कौन लेके जा रहा है, एज लोन, ये रहा, कितने का? ट्वेंटी थाउजेंड। ये चीज क्लियर हो गई। रियलाइजेशन में ऐसे ही तो लिखा होगा आपने, रियलाइजेशन से ही तो पोस्टिंग हो रही है। देखो ए का लोन किधर दिख रहा है, इस अकाउंट के अंदर क्रेडिट साइड, तो जब इसी का अकाउंट बनेगा तो डेबिट आएगा, और टू कर दो यहाँ बैंक, जितना आपने टेन थाउजेंड ये रहा। क्लियर है? ये ये क्लोज हो गया हमारा अकाउंट, ये थर्टी। अब यहाँ से Journal Entry पास कर दो आप। भाई Journal Entry क्या बन गई, ये ये दोनों डेबिट दिख रहे हैं तो जर्नल में क्रेडिट हो जाएंगे, लिख दो क्रेडिट और ऊपर लिख दो एज लोन, ये रहा। क्लियर है? डेबिट करो थर्टी थाउजेंड और टू करो ये रियलाइजेशन, कितना अमाउंट है? ट्वेंटी थाउजेंड, और टू कर दो बैंक टेन थाउजेंड। टेन समझ आ गया होगा कैसे है, क्योंकि ट्वेंटी का स्टॉक लेके जा रहा है और टेन थाउजेंड उसको कैश दे दिया हमने, बैलेंस कैश बोला था, यहीं से तो पोस्टिंग है Journal Entry. भाई आप चाहे ये वाली एंट्री पास कर लो, ये भी यही बनेगी। एज लोन ट्वेंटी थाउजेंड ये रहा, और टू रियलाइजेशन, और टू बैंक है तो एज लोन टू बैंक, या यहां से कर दो पास एंट्री। तो ये एंट्री थी। तो आज हमारा अब ये पार्टनर लोन का ट्रीटमेंट पूरा कवर हो गया। टोटल सिक्स केसेज बनते हैं। याद रख लो, जब लोन के बारे में, पार्टनर लोन के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है तो रियलाइजेशन में कभी नहीं आएगा। रियलाइजेशन में उस लोन के ऊपर Firm को प्रॉफिट हो रहा है या Firm को लॉस हो रहा है तब आएगा, या कभी वो जो है Firm की किसी असेट्स को टुक ओवर करता है तो तब आ जाएगा। वो ज़्यादा की करता है कम की, वो दोनों केसेज आपको करा दिए, और पार्ट पेमेंट वाला भी सिक्स करा दिया है। भाई पूरे थर्टी का थाउजेंड, थर्टी थाउजेंड का लोन था, असेट्स पूरे की नहीं लेके जा रहा, कह रहा है ट्वेंटी की तो असेट्स लेके जाएगा और टेन का बैंक, तो जितने का वो असेट्स लेके जा रहा है वो तो आ जाएगा किसके अंदर, रियलाइजेशन के अंदर, जैसे ये रहा, और रेस्ट अमाउंट बैंक अकाउंट के अंदर आ जाएगा। तो नेक्स्ट क्लास में ऐसे ही एक और अच्छे क्वेश्चन के साथ मिलते हैं। आप यहां तक प्रैक्टिस कीजिए, कोई भी डाउट लगता है you will ask in comment section. आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है प्लीज इसको लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching my video. Next class में जल्दी मिलते हैं।